हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। The distance between the two parallel lines five x minus twelve y is equal to two and five x minus twelve y is equal to three is given by. तो आपको बतानी है भी दो पैरेलल लाइन के बीच में डिस्टेंस क्या आएगी, ठीक है। तो देखो कैसे करते हैं, कोई भी दो पैरेलल लाइन हो उसके बीच डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला ये होता है स्टूडेंट, याद रखिएगा, d is equal to C one minus C two upon root A square plus B square का मोड, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है स्टूडेंट। सी वन तो कांस्टेंट होते हैं, सी वन सी टू दोनों में जो कांस्टेंट होते हैं वो होते हैं सी वन सी टू, ठीक है। और ए और बी की जो वैल्यू होएगी वो होएगी एक्स और वाई के कोफिशिएंट, ये दोनों सेम होते हैं, ठीक है। तो देखते हैं अपने क्या है C one C two, C one C two अपने को दे रखे हैं two and minus three, constant जो है वो है C one C two two and minus three, तो टू एंड माइनस थ्री तो दे रखे हैं सी वन सी टू, और ए और बी क्या दे रखे हैं फाइव और minus twelve, five and minus twelve. तो पुट कर दीजिए C one minus C two यानी two minus minus plus three upon root A square plus B square, five का स्क्वायर और ट्वेल्व का स्क्वायर यानी twenty five plus one forty four, तो ये आ जाएगा फाइव अपॉन ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, और वन सिक्सटी नाइन का रूट क्या होता है थर्टीन। तो अपना जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो इसका क्या आएगा फाइव बाय थर्टीन, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर है। तो दो पैरेलल लाइन के बीच डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने का फॉर्मूला होता है ये A square plus B square, याद रखिएगा ऊपर मॉडुलस आएगा, ठीक है। Thank you, क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होती है।